तो आज के इस वीडियो में मैं अपने minecraft वर्ल्ड में एक बहुत बड़ा MUSEUM बनाने वाला हूं, जिस MUSEUM के अंदर मैं minecraft के हर एक हॉस्टाइल मॉब और हर एक रेयर आइटम को स्टोर करूंगा। एंड I know ये चैलेंज काफी ज्यादा डिफिकल्ट होने वाला है, बट या डिफिकल्ट चैलेंज कंप्लीट करने का मजा ही अलग होता है। Let's go. Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं Minecraft. All right guys, welcome back to my world. तो देखो गाइस, MUSEUM बनाने के लिए ना हमें सबसे पहले एक ऐसी जगह ढूंढनी होगी जहां पर अच्छा खासा स्पेस हो, और मैं नहीं चाहता हूं कि वो जगह मेरे कासल से ज़्यादा दूर हो। मतलब एक ही जगह पर सारी चीज़ें रहती है ना, तो एक अच्छी फील आती है। थोड़ी सिटी बना दूंगा मैं इस पूरे विलेज को। तो हमें एक जगह ढूंढनी है, उस जगह को पूरा क्लियर करना है, फिर वहाँ पर ढेर सारा सामान इकट्ठा करना होगा मुझे MUSEUM बनाने के लिए। एंड नेक्स्ट टास्क होने वाला है कि उसके अंदर जितने भी मॉन्स्टर्स हैं उनको लेकर आना, जो कि मुझे सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क लग रहा है आज के इस वीडियो का। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से इलाइट्रा पहनते हैं और जगह ढूंढना स्टार्ट करते हैं। वैसे आ, मैंने ये वाली जगह सोची हुई थी पहले से, एक बार ये ना चेक कर लेता हूँ मैं इसको चारों तरफ से देख के कैसी लग रही है। यार यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा ट्री है और इस एरिया को पूरा तोड़फोड़ करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम जा सकता है। लेकिन नहीं नहीं नहीं, वेट वेट वेट, अगर मैं फ्लिंट से इसे जला दूंगा तो अपना बहुत सारा टाइम बच भी जाएगा। और बाकी का जो एरिया कट करना है ना मुझे, MUSEUM कोई छोटा मोटा नहीं होने वाला, वो समझ लो पूरा यहाँ से लेकर, मतलब इधर से लेकर पूरा आगे तक का होने वाला है। तो पूरा एरिया मुझे उड़ाना होगा। अपने पास शवल तो है सुपर फास्ट जो कि इस एरिया को कट कर देगी, बट अगर नीचे स्टोन हुए ना तो काफ़ी दिक्कत आ सकती है। बट नहीं, ज़्यादा स्टोन नहीं है, तो मैं फटाफट से काम करता हूँ, बीकन लेकर आता हूँ अंदर से, और बीकन लगा के उसमें से हेस्ट की पावर लेंगे और फिर यहाँ पर तोड़ फोड़ स्टार्ट करेंगे फटाफट से। Let's go. Okay, अंदर आ चुका हूँ। अब अपने लिए एक बहुत ज़्यादा मुश्किल टास्क है बीकन को ढूंढना। मेरे को याद नहीं मैंने लास्ट टाइम कहाँ रखा था, अब कौन सी चेस्ट में है भाई। ओके, तो अभी मैंने यहाँ से बीकन के लिए तीन स्टैक ब्लॉक ऑफ आयरन, एक बीकन और तीन फ्लिंट एंड स्टील ले लिए। अब फटाफट से चल के एरिया को कट करते हैं, क्योंकि कटाई का सारा सामान मेरे पास आ चुका है। और वेट यार, आज ना मैं ज़्यादा पैदल चलने में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। अपने पास ये जो रॉकेट है ना, इसको दबा के यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि वैसे यार बहुत ज़्यादा काम है। हाँ ठीक है, ये वाली जगह एकदम परफेक्ट है। फटाफट से पेड़ वेड़ जलाना स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, क्योंकि अगर इन्हें तोड़ने बैठा ना तो बहुत टाइम जाएगा। काफ़ी जगह पर आग लग चुकी है, बट शायद अभी भी काम खत्म नहीं हुआ, क्योंकि पेड़ बहुत सारे हैं भाई। रुक जाओ, वापस मैं काम पे लग जाऊं। और मेरी आदत बहुत खराब है बिना आर्मर पहन के काम करने की, मरते मरते बचाऊं अभी। तो फाइनली सारे के सारे पेड़ जला के मैंने राख कर दिए और अब ये एरिया काफी ज्यादा सही बिल्कुल नहीं लग रहा है, क्योंकि जब तक ये फ्लैट नहीं होगा तब तक मैं यहाँ पर MUSEUM नहीं बना पाऊंगा। तो फटाफट से काम करता हूँ। अगर मैं इसको ऐसे तोड़ने बैठा ना तो, तो भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप सोचो नॉर्मली इतनी तेज स्पीड में हो रहा है और अगर मैंने यहाँ पर बीकन लगा के हेस्ट ले ली तो तबाही मचने वाली है, इसीलिए तो तुम्हारा भाई आयरन वायरन सब लेकर आया। लेट्स गो, फटाफट से बीकन की एक लेयर ना मैं सेंटर में बनाता हूँ क्योंकि चारों तरफ रेंज रहनी चाहिए। और फर्स्ट लेयर होगी अपनी नो बाय नो की, तो प्रॉपर बनाते हैं one two three four five six seven eight nine. Let's go, इसे पूरा कंप्लीट करते हैं। ओके, तो फाइनली बीकन की सारी लेयर कंप्लीट हो चुकी है। मैं एक काम करता हूँ, आयरन नहीं लेकर आया था तो यहाँ से आयरन ले लेता हूँ। एंड अभी मुझे ये यहाँ पर रख के इसमें से चाहिए होगा हेस्ट। लेट्स गो, हेस्ट आ चुका है। और शोर कौन कर रहा है इधर है तेरी भैंस की, मेरे अड्डे में निकल यहाँ से, तुम भी निकलो, आज के बाद आ मत जाना यहाँ पर, भाग यहाँ से। वो ये मार भी नहीं रहे मेरे को आज इसके अलावा। एक सेकंड, नहीं सही में नहीं मार रहे देखो, वरना तो भाई साहब अभी तक कूट डालते हैं। वो शायद इसलिए नहीं मार रहे क्योंकि बेचारे जल चुके हैं ना, तो अब मारेगा ये तेरी भैंस की, तू तू निकल यहाँ से। हाँ ठीक है, चलो बीकन की हेस्ट लग चुकी है। अब फटाफट से तबाही करते हैं और ये एरिया क्लियर करता हूँ। मैं तमीज में करने वाला हूँ, कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं, ऐसे बीच में से करूंगा तो मजा नहीं आएगा। हाँ एक काम करता हूँ, मैं यहाँ से कट करते हुए चलता हूँ, जैसे वाइपर लगता है ना, पहले लेफ्ट फिर उसके बाद ऐसे कट करते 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 राइट, इसी तरीके से मुझे पूरे के पूरे एरिया को कट करना पड़ेगा। खैर इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बट हाँ कम टाइम भी नहीं लगने वाला। ऑल राइट गाइस, तो अभी मैंने बहुत सारा एरिया क्लीन कर दिया है और अगर इसके बाद मैंने एरिया क्लीन करने की कोशिश करी भी तो शायद मेरी शवल ही टूट जाएगी। खैर ठीक है यार, इतने एरिया में मैं एक बहुत बड़ा म्यूजियम बना सकता हूँ, बट प्रॉब्लम ये है कि एरिया क्लियर तो हो गया है, बट यहाँ से सिर्फ और सिर्फ tree and grass block, dirt, gravel यही सब हटा है। पर यार ये जो स्टोन है ना, ये भी मुझे हटाना पड़ेगा, वरना तब तक ये एरिया ऐसे गंदा दिखने वाला है। पता नहीं ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पर एस्ट्रॉइड्स गिरे हो। ठीक है, तो अभी फटाफट से चल के यहाँ पर मैं ये जितने भी स्टोन है ना इनको हटाने का काम करता हूँ। और मेरे पास हेस्ट है तो ये हटाने में मेरे को ज़्यादा टाइम लगने नहीं वाला। सुपर फास्ट पिकैक्स और हेस्ट का एक अलग ही कॉम्बिनेशन है। गाइस थोड़ी सी ऐसी फील आ रही है जैसे मैं कोई मशीन गन चला रहा हूँ। ये देखो साउंड सुनो। वेल, तो फाइनली मैंने एक अच्छा खासा एरिया इधर क्लियर कर दिया है अपना म्यूजियम बनाने के लिए, बट ये एरिया काफी ज्यादा गंदा लग रहा है, तो इसे एक अच्छी लुक देने के लिए मैं प्लान कर रहा हूँ कि इसके ऊपर ना एक लेयर स्टोन ब्रिक्स की लगा दूं। मेरे पास स्टोन की बिल्कुल कमी नहीं है, बट थोड़ा सा सोच इसलिए रहा हूँ क्योंकि बहुत बड़ा एरिया यार, लगाने में बहुत टाइम लगने वाला है। खैर ठीक है, वैसे भी म्यूजियम बनने के बाद ना ये जमीन तो दिखनी नहीं है, और जो एरिया दिखेगा वहां पर मैं सोच रहा हूँ कि ग्रास ब्लॉक लगा दूंगा ताकि घटिया चीजें सारी की सारी ढक जाए। खैर ठीक है, अभी म्यूजियम को बनाने के लिए मेरे को जितना भी सामान चाहिए ना वो सारा का सारा लेने जाना होगा, और हमें उसके लिए क्वार्ट्स ना बहुत सारे चाहिए। तो मैं यहाँ से जाने वाला हूँ सबसे पहले सीधा नेदर में, क्योंकि हमें क्वार्ट्स वहीं से मिलने वाले हैं मैक्सिमम। बट गाइस क्वार्ट्स लेने से पहले जाने वाला हूं मैं अपने गोल्ड फार्म पे अपनी एक्सपी बढ़ाने के लिए। और मेन काम एक्सपी बढ़ाना नहीं है, मेन काम है अपनी इस पिकैक्स को रिपेयर करना। एक बार उसकी हेल्थ देखो भाई, टूटने वाली है। और क्वार्ट्स ब्लॉक मतलब कलेक्ट करने के लिए मेरे को उसकी एचपी एटलीस्ट हाफ तो चाहिए यार, बहुत सारे क्वार्ट्ज ब्लॉक लेने होंगे। चलो गाइस अभी मेरे सारे के सारे टूल्स एंड आर्मर रिफ्रेश हो गए हैं, सबकी एचपी एकदम फुल हो चुकी है। अब फटाफट से मुझे जाना होगा ढेर सारे नेदर क्वार्ट्ज इकट्ठे करने के लिए, तो जल्दी से चलता हूँ मैं यहाँ से वापस। आ, तो मैं उस एरिया से थोड़ा बहुत दूर आ गया हूँ और मुझे ये वाला एरिया ठीक लग रहा है क्वार्ट्ज इकट्ठा करने के लिए, क्योंकि प्रॉपर ओपन एरिया है, तो जल्दी से जल्दी सारा का सारा माल कलेक्ट हो जाएगा। फटाफट से मैं काम करता हूँ ना, लेकिन मेरा जो <laughs> पूरा का पूरा इन्वेंट्री है इस टाइम पे भरा हुआ है फालतू आइटम से, डर्ट वगैरह। वेट, ये ग्रेवल खिसक सकते हैं, एक बार टेस्ट कर लेता हूँ। वैसे कहाँ ही जाएगी, दो दो ब्लॉक है। सारा फालतू माल पहले उठा के मुझे यहाँ पर ना नीचे फेंकना होगा, डर्ट वुड वगैरह किसी काम की नहीं है। ऑल राइट, तो अभी मेरी इन्वेंट्री में ठीक ठाक स्पेस हो चुका है, तो फटाफट से चलते हैं क्वार्ट्ज इकट्ठा करने के लिए। लेट्स गो। ओ भाई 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 भाई, ये खुंदक में चढ़ गया, एक सेकंड हो गया, फालतू मत बोलियो बेटा, अभी माल अपने पास तगड़ा है, छू भी नहीं सकता मुझे। ठीक है, तो मेरे को ये चारों शलकर बॉक्स आप देख पा रहे हो ना, चारों तो नहीं बट तीनों शलकर पूरे के पूरे भरने हैं समझ लो क्वार्ट्ज ब्लॉक से। गाइस अगर मेरे पास भैंस की मारा किसने इधर निकल तेरी ऐसी की तैसी भाई, ये लगी कलेश कर रहा है। हाँ तो गाइस मेरे पास अगर फॉर्च्यून लगा होता ना पिकैक्स में तो ये डबल या ट्रिपल कलेक्ट होते, बट अभी ये सिंगल सिंगल कलेक्ट हो रहे हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, अपनी पिकैक्स में ना फॉर्च्यून की एन्चेंटमेंट लगा के आता हूँ ताकि जल्दी से जल्दी क्वार्ट्ज इकट्ठे कर पाऊँ। ओके, तो ये रखा मैंने अपनी पिकैक्स को और ये डाला फॉर्च्यून और एक एक सेकंड भैंस की मार, पागल है कहीं ये मेरे लाइब्रेरियन को क्या हो गया भाई, हेलो। और ठीक है, मुझे इसे मारना ही पड़ा। हाँ तो अब देखो भाई साहब कितने सारे क्वार्ट्ज एक ही बार में इकट्ठे होंगे। मेरे पास 31 थे एंड अभी मैंने इसे तोड़ना स्टार्ट करा है तो ये इकट्ठे हो चुके हैं सीधा 56। ठीक है, यानी अब डबल डबल ट्रिपल ट्रिपल मेरे को मिलने ही वाले हैं सिर्फ और सिर्फ एक और से। गाइस अभी मैंने बहुत क्वार्ट्ज इकट्ठा कर लिया और शायद इससे ज़्यादा इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, और अगर बाय चांस कम पड़ता भी है तो मैं दोबारा इकट्ठे करने आ जाऊंगा, लेकिन मुझे और बोर नहीं होना है, सच्ची में बहुत बोरिंग काम था। ठीक है, फटाफट से भी मैं काम करता हूँ, इसके अंदर जितना और एक्स्ट्रा आया वो सारा भर देता हूँ। और अब फटाफट मेरे पास टोटल पता है तीन शलकर हो चुके हैं, एक दो रेड वाला एंड ये ग्रीन वाला, ब्लू वाला अभी खाली है, उसमें ग्लास एंड थोड़ा बहुत मेरे को वुड वगैरह रखना है। अभी फटाफट से वापस चलते हैं भाई अपने कासल पे एंड बनाना स्टार्ट करते हैं म्यूजियम को। यार अब मैं सोच रहा हूँ कि म्यूजियम बनाने से पहले ना मुझे इस एरिया पे स्टोन ब्रिक्स लगा के इसे फ्लैट कर ही देना चाहिए, क्योंकि ये सच्ची में बहुत बुरी लुक दे रहा है मेरे को, तो समझ ही नहीं आ रहा मैं म्यूजियम बनाना स्टार्ट करूँ कहाँ से। ठीक है, मेरे को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से ना इसमें से स्टोन ब्रिक्स निकाल लेता हूँ और बेस कंप्लीट करते हैं म्यूजियम का। चलो भाई चलो चलो, स्टोन अपने पास बहुत सारा है यहाँ पर, कह सकते हो अनलिमिटेड है क्योंकि ये इनफाइनाइट फार्म है तो कभी खत्म नहीं होने वाला। बस मुझे चेस्ट यहाँ पर भर के लगानी होगी। आ, मेरे ब्लू वाला शलकर बॉक्स खाली था तो ब्लू वाले शलकर बॉक्स को मैं रखता हूँ यहाँ पे और इसमें से कलेक्ट करते हैं सारा का सारा स्टोन कुछ उस तरीके से। और वेट, अभी सब कुछ मेरे को भरना है इसमें। ऑल राइट, तो अभी जल्दी से शलकर बॉक्स को रखता हूँ मैं यहाँ पे कुछ इस टाइप से, और जल्दी से इसके अंदर से सारे के सारे स्टोन ब्रिक्स अभी मैं निकाल कर इसमें डालता हूँ कुछ इस टाइप से। वन टू थ्री फोर एंड ये रखा, ये बन गए स्टोन ब्रिक्स, फिर दोबारा से वन टू थ्री फोर, फिर नीचे, फिर स्टोन ब्रिक्स। ओके, बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स आ चुके हैं, बट एक शॉर्टकट तरीका होता है जो कि यार मैं सच्ची में कभी यूज नहीं करता था। वेट मैं तो दिखाता हूँ। मुझे बस ये ऑन करना है क्राफ्टिंग टेबल पे एंड शिफ्ट दबा के ये दबाना है और सीधा सारे के सारे स्टोन ब्रिक्स आ जाएंगे। हाँ, तो अभी फटाफट से चल के इन सभी स्टोन ब्रिक्स को मैं इस वाले बेस पे लगाता हूँ ताकि ये जो घटिया सा दिख रहा है ना ये हाइड हो जाए। और एक थोड़ी सी प्रोफेशनल लुक का है यार, मतलब ये क्या है, बीच में गड्ढे, डर्ट, कोल एंड साइड गंद मचा हुआ है। ओके, कहाँ कहाँ से काम स्टार्ट करूँ, मेरे को तो यही नहीं समझ आ रहा है। इतना बड़ा एरिया देख के वैसे ही डर लग रहा है। एक काम करता हूँ, यहीं से काम स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। एक दो तीन चार, एक दो, वैसे सिंपल सिंपल ब्लॉक लगाने हैं, बस बटन दबा के रखने वाला काम है। लेकिन ऐसे बीच बीच में गैप रह जाएगा तो और भी काफी ज्यादा टाइम लगेगा, इसलिए इससे बड़े तमीज में करते हैं। वेल, तो अभी काम करते करते शाम हो चुकी है और थोड़ी देर में रात भी हो जाएगी। बट ये जो बेस को कवर करने का काम है ना इस स्टोन ब्रिक से, वो सिर्फ और सिर्फ 25% कंप्लीट हुआ है। लेकिन मुझे खुशी इस चीज़ की है कि जितने एरिया पे कंप्लीट हुआ है क्या मस्त लुक आ रही है यार, ये मस्त डिसीजन था। बट हाँ यार, यहाँ पर तो भर के गड्ढे हैं, कोई नहीं, ये सब हट जाएगा बस थोड़ी देर में। अब फटाफट से मैं जिस स्पीड में भी ये काम करता हुआ आया हूँ ना उसी स्पीड में करना होगा, और मैं बोलते बोलते नहीं कर सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तेजी से करने वाला काम है। और ये ये देखो, जब ये हो जाता है ना तो फिर बहुत गुस्सा चढ़ता है। एक ही बार खत्म हो और इतनी सारी टॉर्च लग गई पूरे में, और अंधेरा अलग हुआ है। टॉर्च यहाँ पर रखो और ये फालतू ब्लॉक तोड़ो। लेट्स गो, दोबारा से स्टार्ट करते हैं। Three two one start. All right, तो फाइनली पूरा का पूरा एरिया मैंने अच्छे से भर दिया है। बस यहाँ पर थोड़े बहुत स्टोन ब्रिक्स लगा के कॉर्नर फिनिश करने थे, ये भी हो गए हैं। अब बस मुझे एक काम करना है, पहले ना एक क्राफ्टिंग टेबल लेकर आना होगा और थोड़ा बहुत वुड। हाँ वुड तो रह गया यार सारा, बट दिक्कत क्या है, अपने पास इतना बड़ा वुड फार्म है जिसमें भर के वुड है, तो जल्दी से वुड लेते हैं। एक काम करता हूँ, मेरे पास ये जो ब्लू वाला शलकर बॉक्स है ना, मैं सारा का सारा वुड इसी के अंदर स्टोर कराने वाला हूँ, ठीक है। तो फटाफट से ये लिया और ये स्टोर करा दे, और अभी भी बहुत सारा स्पेस इसमें बचा है, तो यहाँ से भी वुड निकालते हैं। फिलहाल अभी मैंने इस फार्म को बंद कर रखा है क्योंकि मुझे इतना ज्यादा भी वुड नहीं चाहिए। मेनली मुझे म्यूजियम बनाने के लिए और कभी कभार बहुत ज्यादा वुड की जरूरत पड़ जाती है, तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वो बनाया था। और आज फाइनली हमें बहुत सारा वुड उसमें से मिल चुका है, और जब भी मैं उस फार्म को ऑन करूंगा तो शायद वो थोड़ी देर में ही हमें बहुत सारा वुड they देगा। फिलहाल अभी जल्दी से इस पूरे के पूरे बीकन को और इसकी सारी लेयर को तोड़ता हूँ। ओके, तो सारी की सारी बीकन की लेयर मैंने तोड़ दी है और ये बस लास्ट ब्लॉक बचा है। तो मैं आपको एक मस्त क्लच मूवमेंट करके दिखाने वाला हूँ यहाँ पर। ये लेट्स गो. ठीक है, तो अभी मेरे को म्यूजियम बनाने का जो काम है वो यहाँ से स्टार्ट करना होगा, बट उससे पहले मैं एक क्राफ्टिंग टेबल बना लेता हूँ क्योंकि जितने भी क्वार्ट्स मैं लेकर आया हूँ ना उन सबको मुझे quartz pillar, quartz stairs, quartz slab इन सब में कन्वर्ट करने के लिए चाहिए ही होगी। ठीक है, तो अब एक काम करते हैं, जितने भी शलकर बॉक्स है ना मैं उन सभी को पहले तो नीचे लाइन से रख देता हूँ। मतलब मेरे को जो भी सामान चाहिए होगा मुझे बार बार इन्वेंट्री खोलने की जरूरत नहीं है, बस मैं इनमें से सामान निकाल के यूज कर लूंगा। और भाई कितने सारे नेदर क्वार्ट्स हैं। डन गाइस, तो अभी बहुत सारे ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्स मेरे पास हो चुके हैं। अब मुझे अंदाजे से पता करना होगा कि मुझे कितनी स्टेयर्स बनानी है, कितने स्लैब्स बनाने हैं, और जरूरी नहीं है सिर्फ ये यूज हो, वुड, वुडन प्लैंक्स, फेंस वगैरह सब कुछ इस बड़े से म्यूजियम में यूज होने वाला है। वैसे अभी जो म्यूजियम का डिजाइन है वो मेरे माइंड में ही है, तो मैं थोड़ा सा ब्लूप्रिंट आपको समझा देता हूँ कैसा होने वाला है। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर एकदम सेंट्रेंस सेंटर में एंट्रेंस बनाएंगे जो कि थोड़ी ऐसे बड़ी सी होगी। और फिर जो MUSEUM का साइज है वो आप लगा लो थोड़ा बहुत कासल जैसा ही होगा या फिर उससे थोड़ा छोटा ही होगा। एंड जो MUSEUM का इंटीरियर है वो मैं प्रॉपर खुला खुला रखने वाला हूँ ताकि मैं ईजिली हर एक मॉब को यहाँ पर लेकर आ पाऊँ और अच्छे से उनको उनके रूम में डाल के उनके शेल में स्टोर कर पाऊँ। और फिर सेंटर में मैं थोड़ा सा एरिया, एक खुला एरिया बनाऊंगा जहां पर मैं रेयर आइटम्स रखने वाला हूँ, जैसे कि ड्रैगन एग, ड्रैगन का हेड एंड इलाइट्रा भी एक टाइप से रेयर आइटम ही है, enchanted golden apple and music disc हो गई और ट्राइडेंट वगैरह, जितनी भी थोड़ी बहुत रेयर आइटम्स होती हैं वो सारी की सारी मैं इस MUSEUM में रखूंगा। मतलब beacon, nether star and skeleton head और विदर स्केलेटन, सब कुछ यहाँ पर होने वाला है। तो फिर फटाफट से भी बिल्ड स्टार्ट करते हैं। तो बिल्ड स्टार्ट करने के लिए जो बेस है वो मैं थोड़ा सा सोच रहा हूँ कि पहले क्वार्ट्ज ब्रिक्स लगाऊं, ठीक है। तो ब्रिक्स बनाने के लिए मेरे को सिंपली ये वाले ब्लॉक्स चाहिए होंगे, तो थोड़े बहुत और बना लेता हूँ। डन। तो अभी बहुत सारे ब्रिक्स मेरे पास इकट्ठे हो चुके हैं और साथ ही मैं थोड़ा बहुत यहाँ से लेने वाला हूँ वुड, क्योंकि वुड और ये मिक्स होकर लगेंगे तो मस्त एक कॉम्बिनेशन आएगा, और साथ ही स्टोन ब्रिक्स। ओके, तो अभी मैंने डिसाइड कर लिया अपना जो MUSEUM है उसका फ्रंट गेट कहां पर होने वाला है। तो ये जो रास्ता आ रहा है ना सामने अपने कासल एंड जू के बीच में, इसी के एकदम सामने मैं दो ब्लॉक्स लगाऊंगा। ये हो गया राइट वाला, थोड़ा सा पीछे होके, एंड ये हो गया लेफ्ट वाला। और आगे एक अच्छा खासा स्पेस मैंने छोड़ दिया ताकि MUSEUM को भी एक जगह मिले एंट्रेंस की, क्योंकि काफी बड़ा बनने वाला है। तो ये तो हो गए सेंटर ब्लॉक। आगे का काम करने के लिए मुझे लेफ्ट साइड में भी ब्लॉक्स लगाने हैं, राइट में भी लगाने हैं, पीछे आगे पूरा एक बेस कंप्लीट करना है। उस बेस के ऊपर बनेगा फ्रेम एंड फिर फ्रेम में सारे ब्लॉक्स फिल करके मैं एक वॉल सारी कंप्लीट कर दूंगा। देन एंड में काम बचेगा डेकोरेशन का। तो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं यहाँ पे ब्लॉक्स लगाना। लेट्स गो। यहाँ से अब बस मुझे थोड़ा सा लेफ्ट टर्न लेना है, थोड़ा बैक आके, क्योंकि जरूरी नहीं है एकदम फ्रंट साइड में ही हो। फिर उसके बाद दोबारा टर्न से होकर थोड़ा पीछे जाना है और फिर यहाँ पर समझ लो आकर अपना जो MUSEUM है वो प्रॉपर मुड़ जाएगा कुछ इस टाइप से। अब इसे लेकर चलते हैं एकदम पीछे तक। तो बैक के लिए इतने ब्लॉक्स ठीक हैं। अब सेम टू सेम मैं जिगजैग करके जैसे आगे आया था वैसे अब मुझे पीछे वाली साइड पे जाना है और फिर सेम टू सेम यही चीज मुझे लेफ्ट साइड में भी बनानी है। और अपना ये जो MUSEUM है ना ये थोड़ा सा रेक्टेंगुलर ही होने वाला है अगर टॉप व्यू से देखा जाए तो। बाकी अब मुझे पता चल रहा है कि यार जितना बड़ा मेरे को MUSEUM बनाना था ना, मैंने उससे कई गुना ज्यादा स्पेस यहाँ पे तोड़ दिया। बट कोई नहीं, मैं इसको आने वाले प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकता हूँ। आप लोग कमेंट्स में जाके बता सकते हो कि मैं मुझे और क्या क्या बनाना चाहिए यहाँ पे। डन, अभी आगे काम करते हैं। तो समझ लो कि राइट साइड कंप्लीट हो गया। अब सेम टू सेम इसी तरीके से मुझे लेफ्ट साइड भी बनानी है। जितने ब्लॉक्स मैंने इधर लगाए हैं उसे काउंट करके मैं सेम टू सेम लेफ्ट में भी लगाने वाला हूँ। ऑल डन गाइस। तो अभी मैंने MUSEUM के बेस को पूरा कंप्लीट कर दिया है चारों तरफ से। अब बस मुझे इसकी वॉल्स ऊपर तक बनानी होगी। वैसे आप लोग देख रहे होंगे थोड़े बहुत चेंजेस इसमें। पहले मैंने लेफ्ट साइड को ज्यादा रखा था इसके सेंटर में, बट जो स्टोन ब्रिक्स है ना उसका जो थोड़ा ऑफ सेंटर हो रहा था वो काफी अजीब लग रहा था मुझे, तो इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा लेफ्ट कर दिया है। और साथ ही जो बैक वाली वॉल है मैंने उसे थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दिया है। मतलब ये थोड़ा छोटा बन रहा था MUSEUM, तो मुझे MUSEUM बड़ा बनाना है क्योंकि यहाँ पर 20 से 30 हॉस्टाइल मॉब आने वाले हैं और उन सभी के लिए मैं उनका पर्सनल रूम बनाऊंगा। तो फिर सीधी सी बात है यार, अब घास्ट जैसे जो मॉन्स्टर्स हैं, हॉगलिन वगैरह, उनको एक बड़ा रूम चाहिए। तो वो छोटे वाले MUSEUM में फिट नहीं होते, इसलिए मैं बड़ा MUSEUM बनाने वाला हूँ अभी। लेट्स गो। आगे काम करने के लिए मुझे कुछ नहीं करना। यहाँ पर जितने भी कॉर्नर्स है ना, यहाँ पर मुझे ऐसे वॉल उठा के एक प्रॉपर फ्रेम कंप्लीट करना होगा कुछ इस टाइप से। एंड अब इन सभी को मुझे एकदम पीछे तक भी कनेक्ट करना होगा वहां पे जाके जल्दी जल्दी से। चलो अब उस साइड का काम बाद में करेंगे, पहले चलता हूं मैं यहाँ से नीचे और यहाँ पर भी एक ऊंची वॉल उठा देता हूँ कुछ इस टाइप से। और इस वॉल को मुझे यहाँ से कनेक्ट करना होगा। वेट, थोड़ा ऊपर चलता हूँ पहले, और अभी हाइट एकदम बराबर है तो यहाँ से जोड़ के मैं इसे यूं जोड़ देता हूँ। लेट्स गो। इसी तरीके से फटाफट सारा कंप्लीट करते हैं नीचे चल के। ये हमारी जंप ऑल डन। तो MUSEUM का फ्रेम बन चुका है एंड इसका साइज देख के आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितना ज़्यादा बड़ा होने वाला है। खैर ठीक है, इसको फटाफट से मुझे कंप्लीट करना होगा। अपने पास जो नेदर क्वार्ट्स है वो सारे के सारे इसी में लग गए हैं, थोड़े बहुत बचे होंगे दो से तीन स्टैक, वो ऐसे स्टेयर्स वगैरह में यूज हो जाएंगे, स्टेयर्स एंड स्लैब। बाकी जो काम करना था वो हो गया, एक फ्रेम बनाना था वो हो गया। अब फटाफट से काम करते हैं, जितना भी वुड एंड स्टोन ब्रिक्स का यूज है उसे कंप्लीट करते हैं। बट हाँ, उससे पहले ना मुझे इसका जो फ्रंट एरिया है ना वो बनाना होगा। तो वो मैंने कुछ ऐसा प्लान करा है कि टॉप से थोड़ा ट्रायंगुलर शेप होने वाला है और आगे बहुत बड़े बड़े चार पिलर्स होंगे और फिर होगा एकदम बड़ा सा गेट। ठीक है, तो फटाफट से मैं क्वार्ट्ज पिलर बना लेता हूँ, कॉज उनकी लुक बहुत अच्छी होती है। तो मेरे पास जो थोड़े बहुत बचे कुछ क्वार्ट्ज हैं वो मैं यहाँ से इकट्ठे कर लेता हूँ। भाई इतनी मुश्किल से इतने सारे इकट्ठे करते हैं और सारे ही खत्म हो गए हैं। डन। तो ये बन गया मेरे पिलर्स और दो क्वार्ट्ज ऐसे रखने पे दो पिलर बन के आ जाते हैं, जो कि ठीक है। तो फिर मैं यहाँ पर खूब सारे पिलर्स बना लेता हूँ दो स्टैक यूज करके। और अब बाकी मुझे स्टेयर्स बनानी है एंड शायद अभी के लिए इतनी स्टेयर्स बहुत होगी क्योंकि मुझे थोड़े बहुत स्लैब भी बनाने हैं। तो फटाफट यहाँ से मैं स्लैब सिलेक्ट करके बहुत सारे बना लेता हूँ। ओके डन। तो चीजें मैंने बना लिया है। अब एक बार इसका सेंटर देख के ना मैं दो पिलर बनाता हूँ। हम्म तो मैंने अभी मेजर कर लिया है, ये वाला जो ब्लॉक है ये इस पूरे के पूरे MUSEUM फ्रेम का सेंटर ब्लॉक है, यानी कि यहाँ पर अपना गेट लगने वाला है। अब जो मुझे पिलर्स बनाने हैं ना, वो मेरा प्लान कुछ ऐसा है कि दो पिलर आगे बनेंगे बड़े बड़े और दो पीछे होंगे और बीच में थोड़ा सा गैप होगा। तो अभी मैंने पिलर ब्लॉक ले लिए हैं। अब मैं यहाँ से पांच ब्लॉक दूर जाऊंगा, वन टू थ्री फोर फाइव, और सोच रहा हूँ यहाँ से एक बड़ा पिलर बनाना स्टार्ट करूँ, वो भी एक मतलब पतला नहीं, थोड़ा सा ऐसा ब्रॉड पिलर, भाई बहुत अच्छी फील देगा वो। बट यार ये ज़्यादा आगे हो रहा है, वेट वेट वेट, इसको तोड़ो, मतलब इतना आगे भी अच्छा नहीं लगेगा। या फिर मैं ऐसा कर सकता हूँ सिंगल पिलर भी करूंगा और ब्रॉड करूंगा तो बहुत सही लगेगा। तो यहाँ पर एक सिंगल पिलर कुछ इस टाइप से लगाता हूँ और उसको अप कर दूंगा। तो one two three four five block पे ये एकदम यहाँ से अटैच हो रहा है, ठीक है। तो सेम ऐसी one two three four five, one two three four five, और यहाँ से भी इतना पीछे आके एक ब्लॉक लगेगा, परफेक्ट। और यहाँ पर भी चार ब्लॉक लगा के मैं ऊपर तक इसे पूरा खींचते हुए चले जाता हूँ कुछ इस टाइप से। ऑल डन। तो एक पिलर बन चुका है, फटाफट से चलता हूँ मैं दूसरा पिलर बनाने के लिए। एक, ओ भाई बच गया, अभी मुंह ही फूटता सीधा। ओके तो यहाँ पर भी पिलर बनाते हैं। ओ भाई क्वार्ट्ज खत्म हो गए हैं मेरे पास, मुझे थोड़े से और क्वार्ट्ज लेने होंगे। अब तो मुझे लग रहा है शायद ही मेरे पास क्वार्ट्ज बचे होंगे। एक सेकेंड, इसमें तो मैंने, ओ वेट, मेरे पास सारे क्वार्ट्स खत्म हो गए। आ, कुछ ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्स हैं, शायद इनसे थोड़े बहुत पिलर्स तो बन ही जाएंगे जितनों में अपना काम हो जाए, तो मैं फटाफट से बना लेता हूँ। ओके दो स्टैक और बन गए, हो जाएगा। और गाइज वैसे भी मुझे इतनी ज़्यादा हाइट देने की जरूरत नहीं है क्योंकि एट the end ये ट्रायंगल होके कर्व होके डाउन ही आएगा, तो शायद तब तक मैं वहां पे पहुंच जाऊंगा। वेट एक बारी मैं पहले यहाँ से ऊपर चलता हूँ। और जो ये वाला पिलर है इसको भी मुझे थोड़ा सा छोटा ही करना होगा अभी। तो अभी जो मैं स्टेयर्स एंड स्लैब लेकर आया हूँ इसका यूज करके, ओके तो अभी मैं जो स्टेयर एंड स्लैब लेकर आया हूँ इसका यूज करके मैं थोड़ी सी एक डाउन फिल दूंगा ट्रायंगल बना के कुछ इस टाइप से। अब आ रही है फुल MUSEUM वाली फील। लेट्स गो, अब आगे का काम करते हैं। वैसे तो मैंने प्लान ये करा है कि मैं इसका ग्राउंड फ्लोर ही कंप्लीट कर दूं, बट प्रॉब्लम ये है कि उसके लिए मैं थोड़े डिफरेंट ब्लॉक्स यूज करने वाला हूँ। मतलब जैसे जो पिलर है, पिलर थोड़ा अजीब सा लग रहा था, बट जैसे ही अगर मैं इसके अगल बगल स्टेयर्स लगा दूंगा ना तो ये थोड़ा ठीक लग रहा है, मतलब ऐसे कंप्लीट फील आ रही है। अगर आप इसको और इसको कंपेयर करोगे तो ये वाला ज़्यादा बेटर है। बट अभी प्रॉब्लम क्या है ना कि देखो पूरा वाइट वाइट हो रहा है, फ्रेम भी वाइट, उसके बाद ये वाला जो गेट है वो भी वाइट, तो मैं स्टेयर्स वाइट नहीं रखना चाह रहा, इसको थोड़ा डिफरेंट कलर का या फिर स्टोन ब्रिक्स वगैरह का मैं बनाऊंगा या डीप स्लेट ब्लैक स्टोन कुछ भी बनाएंगे, बट क्वार्ट्ज स्टेयर्स मैं यहाँ पर नहीं लगाने वाला हूँ फिलहाल। ये काम बात का है, अभी फटाफट से ना अपने इस पूरे मेंशन की वॉल कंप्लीट करनी है, उसमें काफ़ी टाइम जाने वाला है क्योंकि वो मैं बनाऊंगा प्रॉपर वुड की, इसीलिए मैं इतना सारा ये वुडन लॉक्स इकट्ठा करके लाया था। और इस लॉक को लगाने के बाद मैं ऐसा डार्क नहीं छोड़ूंगा, इसका मैं कलर चेंज करूंगा। वेट पहले से लगा के दिखाता हूँ पूरा ऊपर तक, कुछ इस टाइप से लगने वाले हैं पूरे में एकदम ऊपर तक। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर ये सभी एक्स को लेके सारे के सारे स्ट्रिप कर दूंगा कुछ इस टाइप से। और देखो नॉन स्ट्रिप और स्ट्रिप होने के बाद ये कितने मस्त लग रहे हैं। इसके बीच बीच में जब ऐसे विंडोज़ बनेगी ना वो बहुत प्यारे लुक देने वाला है। तो जितना वुड है सारा का सारा लगाते हैं और सारी वॉल कंप्लीट करते हैं। तो मेरे को अपना फार्म एक बार शायद स्टार्ट करना होगा क्योंकि अभी मेरे को बहुत सारी वुड की जरूरत है। तो जैसा कि मैंने कहा था ये लगता है अपने MUSEUM की एक डिफरेंट लुक आने वाली है, तो आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा प्यारा लगने लग गया अभी से। बस हाँ अभी थोड़ी बहुत ये windows and decoration, lantern, grass और सब कुछ, सॉरी। तो जैसा कि मैंने कहा था स्ट्रिप्ड लॉग लगते ही अपने मेंशन की लुक एक नेक्स्ट लेवल हो जाएगी। तो अभी बस यहाँ पर ना देखो अच्छा तो लगने लग गया है, बट जैसे मैं इसके अंदर थोड़ी बहुत डेकोरेशंस कर लूंगा और यहाँ पे कुछ विंडोज वगैरह बना दूंगा तो ये और भी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगने वाला है। बट हाँ उससे पहले <laughs> मेरे को पूरा इसे कंप्लीट करना होगा। बस मैंने फ्रंट साइड करी थी, लेकिन अभी left side, right side and back side की पूरी की पूरी वॉल्स रह रही है, तो दोबारा से काम पे लग जाते हैं वुड लगाने के। मतलब यार डबल डबल काम है, वुड तो लगाना ही है, फिर उसके बाद उसे स्ट्रिप भी करने के लिए आना है बार बार ही। बट कोई नहीं, जो आउटपुट आ रहा है वो काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है, तो मुझे इसे बनाने में मजा आ रहा है अभी। ओके तो इधर की सारी की सारी वुड लग चुकी है, फटाफट से सारे लॉग्स को मैं स्ट्रिप्ड कर देता हूँ। ऑल डन। तो अभी मैंने चारों तरफ स्ट्रिप्ड ऑक लॉग लगा दिए हैं और अपने MUSEUM की चारों वॉल को कंप्लीट कर दिया है। अब बस आगे का जो काम है वो ये है कि इसका इंटीरियर बनाना, इसका फ्लोर बनाना, इसकी रूफ बनाना और साथ ही इसके सारे रूम बनाना, और फिर उसके बाद थोड़ा एक्सटीरियर में डेकोरेशन एंड विंडो वगैरह का काम है, जो कि ज़्यादा बड़ा काम नहीं, छोटा मोटा काम ही यहाँ पर अब बस बचा हुआ है। बट हाँ जो हार्ड काम है वो ये है कि हर एक मॉब को यहाँ पर लाना, जो कि थोड़ा बहुत टाइम टेकिंग है कुछ कुछ मॉब्स के लिए, स्पेशली जैसे घास हो गया वो बहुत टाइम लेगा।
बट जैसे पिगलिन होगलिन ये सब है, बहुत मजाक आ जाएंगे। खैर ठीक है, अभी मैं थोड़े बहुत ये डीप स्लेट लेकर आया था और मैंने इसे लगा के टेस्ट भी करा था कि कैसे लग रहा है, तो ये परफेक्ट लग रहे थे यहाँ के लिए। मुझे लग ही रहा था यही बेस्ट रहेंगे क्योंकि थोड़े से डार्क कलर है और ये जो पिलर है काफी लाइट हो रहे थे एंड इसका जो बेस है वो डार्क हो गया, थोड़ी चेस्ट है ना जैसे देखने में अच्छी लगती है, अभी थोड़ा उस थीम में जा रहा है। डन। तो यहाँ पर जो पिलर का बेस है वो भी रेडी हो चुका है, जो कि काफी प्यारा लग रहा है। अभी बस ये थोड़ा इनकम्प्लीट लग रहा होगा, लेकिन जो इसकी ओवरऑल शेप है वो बहुत सही है। अब जो चीज इसके अंदर मेरे को मिस लग रही है वो है इसकी रूफ, जो कि मैं बनाने वाला हूँ स्टोन ब्रिक्स की स्टेयर्स एंड स्लैब यूज करके, क्योंकि मेरे पास स्टोन ब्रिक्स बहुत ज्यादा है तो कहीं ना कहीं तो यार यूज करनी ही है। लेट्स गो, उसी को लगाते हैं। हाँ तो मैंने ला के रखे थे वो सारे इस वाली चेस्ट में, तो सारे के सारे निकाल लेता हूँ मैं। ओ यार इसके अंदर स्टोन ब्रिक्स है। अब जो चीज अपने म्यूजियम में मुझे सबसे ज्यादा मिस लग रही है वो है इसकी रूफ, जो कि मैं बनाने वाला हूँ स्टोन ब्रिक्स की स्टेयर से। थोड़ा सा ना ऐसे उसे ऊपर उठा हुआ बनाएंगे stone bricks stairs and slab use करके। तो फटाफट मैं यहाँ पर स्टेयर्स बना लेता हूँ, खूब सारी ये होगी स्टेयर, खूब सारी बनानी है। लेट्स गो। और थोड़े बहुत स्लैब्स बनाने हैं, तो ढेर सारे स्लैब्स भी अब यहाँ से बन जाएंगे। और अभी फटाफट से इन्हें चल के लगाते हैं। और बाकी अपने पास स्टोन ब्रिक्स की कमी नहीं है, पहले थोड़े बहुत लगा के देखता हूँ, उसके बाद बाकी लेकर आऊंगा। तो पहले तो जाना होगा मुझे ऊपर। और बाकी ये देखो कितना ज़्यादा बड़ा म्यूजियम बनने वाला है यार अपना, अभी से ही काफ़ी सही फील आ रही है इसके। ओके, लाख कोशिशों के बाद मैं अपने म्यूजियम के ऊपर आकर लैंड हो चुका हूँ इस पतली सी वॉल पे। पता नहीं आज इतनी बार मैं नीचे गिर गया इस पे से चढ़ने में, बट कोई नहीं। हाँ अभी मेरे को रूफ कंप्लीट करना था ना, ठीक है। तो स्टेयर्स एंड स्लैब ये रहा। तो मैं कुछ ऐसा करने वाला हूँ कि इसको थोड़ा सा ना आगे करके रखूंगा कुछ इस टाइप से, एंड अभी इसे लगाना स्टार्ट करते हैं पूरे में। ऑल डन गाइस। तो स्लैब लगा के मैंने समझ लो पूरा का पूरा एरिया जो है यहाँ पर कंप्लीट कर दिया है। बस उनको थोड़े बहुत आगे आगे स्लैब्स और लगाने कुछ। ऑल डन। तो फाइनली यहाँ पर मैंने पीछे की तरफ में स्लैब्स लगा दिए हैं। बस अब जो आगे का एरिया है ना वो ऑल डन गाइस। तो अभी यहाँ पर मैंने अच्छे से स्लैब्स लगा दिए हैं चारों तरफ, बस एक एक ब्लॉक और आगे करने हैं। एंड यहाँ पर भी एक लगेगा और इधर भी एक लगेगा और एक इधर। परफेक्ट। तो अभी चारों साइड ना बस मैंने एक बाउंड्री बना दिया है स्लैब की, और मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना यही इसी तरीके से स्लैब्स मैं बॉटम में भी लगाऊं, ठीक है। बट वो बाद में करेंगे, अभी मेरे को रूफ कंप्लीट करना है। तो आगे काम करने के लिए भी मैं कुछ इसी टाइप से स्लैब्स यूज करने वाला हूँ, बट थोड़ा सा ना अंदर की साइड पे चल गए, मतलब ऐसे धीरे धीरे करके रूफ जो है ऊपर को जाते जाएगी। और जब हम ऐसा बनाएंगे और फिर जब पूरा छत बन जाएगी एंड बीच में से खड़े होकर देखेंगे ना तो वो बहुत प्यारा लगने वाला है। बट हाँ यार ये थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है। तो अभी से ही फटाफट मैं इसे रूफ को बनाते जाता हूँ जल्दी जल्दी कुछ इस टाइप से। एक दो एक दो। हो भाई फाइनली पूरी की पूरी रूफ कंप्लीट कर दिया है। बस यहाँ पर थोड़े बहुत स्लैब और लगाने हैं, मतलब ये जो टॉप वाले स्लैब है ना इसे लगाने में उतना टाइम नहीं लगा जितना ये स्टेयर्स लुक देने में लग गया, वो भी इस स्लैब से। मैं चाहता इसे स्टेयर से भी कर सकता था बट नहीं, अब जो लुक आ रहा है ना फ्रंट से वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और मैं चाह तो रहा हूँ अंदर जाके भी आपको ये पूरा का पूरा <laughs> म्यूजियम दिखाऊं, बट अभी भाई बहुत ज़्यादा रिस्क है, अंदर इतने सारे मॉब जो स्पॉन हो गए। वेट मैं आपको चल के दिखाई देता हूँ, मैं तुरंत भाग के बाहर आ जाऊँगा। ये देखो भाई बुरा हाल हो रखा है यहाँ पर तो। एक सेकंड, कम से कम बीस से तीस स्केलेटन है, ज़ोंबी अलग पीछे पड़ गया। आ जाओ आ जाओ तुम बाहर आ जाओ, अभी <laughs> अभी धूप से जलने वाले हैं देखो। और ऊपर देखो उसको, इसकी भैंस की, ये आज पूरे दिन स्पॉन ही हो जा रहा है, क्योंकि जब भी हम बहुत ज़्यादा बिल्ड, अबे क्या बाहर क्या प्रसाद बट रहा है, देखना कैसे भाग के आ रहे हैं सारे। एक मिनट रुको, बो निकालो, अभी इनके पटाखे बजाता हूँ। अबे जला दिए भाई, बड़ा बदतमीज है। एक मिनट रुक जाओ, अब बोलो। अबे ये भी बुझ गए। वेट यार, ये अलग ही कार्टून है यार ये छोटे वाले। लेट्स गो, पानी दो मेरे को। और एक सेकेंड, इसके पड़ेगा एकदम यहीं से मारूंगा, देखना। ये रहा, अब पड़ा इसके, एक दो तीन, ये गया और ये ले। <laughs> उसको पता भी नहीं चला होगा मारा किसी ने अपने लाम। ओए मर गया। मेरी बो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गई भाई। इसके लामा के भी बजाता हूँ ऊपर, पता नहीं क्यों स्पॉन हुए हैं। इतना बड़ा वर्ल्ड है लेकिन इनको एक यही जगह मिली थी क्या स्पॉन होने के लिए। लेट्स गो भी ये हो चुका है। अब म्यूजियम के इंटीरियर का जो काम है मैं सोच रहा हूँ वो थोड़ा सा, अरे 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 अभी खिलाऊं तीर कमान तुम्हें, एक मिनट रुको, ये पिटे अब बहुत गंदा पिटेंगे। अब ना गाइस देखो, मेरे को म्यूजियम के अंदर ना सारे के सारे रूम्स बनाने हैं, उसके बाद ही मैं यहाँ पर मॉब्स लाऊंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ मैं मॉब्स को लाऊं और सीधा उनके पर्सनल रूम में डाल के उन्हें बंद कर दूं। बट अंदर तो देखो भाई साहब पता नहीं क्या हो रखा है भाई, इतना तो किसी एक्सपी फार्म में ये स्पॉन नहीं होते होंगे। ठीक है, मेरे पास अब एक मस्त आइडिया है। मैं ना एक काम करता हूँ, अंदर खूब सारी टॉर्चेस ला के लगा देता हूँ ताकि अच्छे से रोशनी हो जाए, फिर मैं उसका काम स्टार्ट करूँ। बाकी मैं एक चीज़ और करना चाहता हूँ, यहाँ पर मेरे पास जितने भी स्लैब्स है ना, मैं इसको नीचे कुछ इस तरीके से ऐड कर देता हूँ ताकि एक प्रॉपर बाउंड्री सी बन जाए। और यहाँ तक भाग के आ गए दोनों के दोनों। ठीक है, तो अभी फटाफट से म्यूजियम के चारों तरफ पहले छोटा सा काम कंप्लीट करता हूँ, फिर उसके बाद टॉर्चेस लगाएंगे अंदर और फिर हर एक रूम को बनाना स्टार्ट करेंगे। ओके, तो अभी मैं पचास टॉर्च लेकर आ चुका हूँ ताकि मैं अंदर रोशनी कर पाऊँ। बट अंदर जाना है मेरे को थोड़ा बहुत इस टाइम पे रिस्की लग रहा है, क्योंकि दो क्रीपर वेलकम के लिए सामने बैठे हुए। रुक जाओ बड़ा, पीछे हो जाओ, कुछ भी तोड़ फोड़ तेरी प्यास की, निकल यहाँ से। ठीक है ठीक है ठीक है, अभी अबे एक मिनट, पूरे भाई कैसे शादी वादी हो रही है लग रहा है किसी की, इतने सारे क्रीपर कहाँ रखे हैं? एक मिनट रुक जाओ भाई, अभी यहाँ पर सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहा है मेरे को। वो देखो वहाँ पे क्या हो रखा है भाई, मौत हो जाएगी। इतने क्रीपर्स मैंने कभी नहीं देखे एक साथ। अरे एक सेकंड, स्केलेटन पिटेगा ये दूर से जो बजा रहा है ना मेरे मेरे को डर ये लग रहा है पीछे से कोई आके ना बच जाए। वेट, एक स्केलेटन के एक पड़ गई, क्रीपर को तो दूर हो जाए, ज़्यादा चेप हो रहा है। ठीक है, अगर मैंने इतने मॉब्स को मार दिया ना तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि मैं बहुत तेज भागता भागता यहाँ पर रोशनी करता हुआ जा रहा हूँ। मेरे को रॉकेट हाथ में रखना होगा, क्योंकि अगर किसी भी क्रीपर ने छस करके बाहर निकाली तो मुझे फटाफट उससे निकलना होगा। खैर ठीक है, मेरी स्वॉर्ड में नॉकबैक जो है ना वो क्रीपर को फूटने से रोक सकता है। पीछे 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 पीछे, आराम से, एक दो, ओ, ओ आराम से आराम से, तीन चार, ओ मेरे को भागना होगा भागना होगा, भागो भाई। <laughs> अभी भाई बहुत ज़्यादा स्पॉन हो रहे हैं इधर। यहाँ ब्लास्ट होगा गाइस, एक ब्लास्ट तो यहाँ पर मिनिमम होने ही वाला है, मेरे को ऐसे फील आ रही है, पता नहीं क्यों। बाकी मैं टॉर्चेस लगाता हुआ चल रहा हूँ पूरे में, ताकि अब आगे से यहाँ पर मॉब्स स्पॉन ना हो। खैर ठीक है, ये एक गया, लेट्स गो गाइस। इतना मुश्किल तो मुझे पूरा का पूरा म्यूजियम बनाना नहीं लगा जितना इसको अंदर के मॉब्स मार के ये खाली करना लग रहा है। ओके ओके ओके, फटाफट से मैं अपने शलकर बॉक्स से थोड़े बहुत स्टोन ब्रिक्स निकाल के ये वाला जो एरिया क्रीपर ने फोड़ा है ये रिपेयर कर देता हूँ। बाकी अभी यहाँ पर मेरे को भर के टॉर्चेस लगानी है और जो एक्स्ट्रा क्रीपर है उनको मारना है।
ओए इतनी दूर से ही फट गया ये। ये अलग ही भाई पंगे ले रहा है, जान मुझ के फटा है। अब इधर बस थोड़ा सा एरिया बचा हुआ और वो देखो सामने वहाँ रेसलमेनिया चल रही है, वो उसके तीर बजा रहा है। और देखो ना स्केलेटन को इतना कच्चा निशाना, मेरे एकदम तान के मारता है और ज़ॉम्बी के एक भी नहीं मार पा रहे। देखो अब लगाओ उसके, बट ठीक है स्केलेटन ने लपेट दिया भाई। और इस स्केलेटन को तो मैं लपेटने वाला हूँ। ओए स्पाइडर सामने आ गई। अबे ये क्या था? ये क्रीपर ज़ॉम्बी के ऊपर भी फट जाते हैं क्या भाई? बड़ा बदतमीज क्रीपर था, स्केलेटन से लड़ाई करके उसके ऊपर जाके फट गया बेमतलब। पर कोई नहीं, ठीक है, मुझे ना थोड़ी बहुत टॉर्चेस तोड़ के कुछ ऐसे एरिया पे लगानी होगी जहां पर सच्ची में भी अंधेरा रह गया। मैं फिफ्टी टॉर्चेस लाया था, सारी यूज हो गई। इतना बड़ा MUSEUM है, कोई ना कोई जगह ऐसी बची गई है अभी भी जहाँ अंधेरा है। ऑल डन, पूरे में अच्छे से टॉर्च लग गई है। मैंने यार गलत ही बना दी रूफ, अभी बनानी ही नहीं चाहिए थी। हम्म तो मेरे माइंड में जो डिजाइन है वो कुछ ऐसा है कि पूरे के पूरे MUSEUM में हाँ तो जो मेरे माइंड में डिजाइन है इस MUSEUM के इंटीरियर का वो कुछ ऐसा है कि चारों तरफ मैं रूम्स बनाने वाला हूँ, जैसे एक इधर फिर इधर फिर उसके राइट में, ऐसे करते करते पूरा चारों तरफ रूम्स होंगे जिसके अंदर सारे के सारे मॉब्स को मैं ला कर रखने वाला हूँ। मतलब रखने वाला हूँ इन द सेंस कि वो सारे मॉब्स जिंदा होंगे, मर के तो कोई आने नहीं वाला ना। और फिर बीच में खुला स्पेस होगा और हम लोग यहाँ पर कुछ कुछ आइटम सजाने के लिए रखेंगे, जैसे कि ड्रैगन हेड, ड्रैगन एग, वो सारे सामान जो बहुत ज़्यादा ही रेयर होते हैं उसको मैं एकदम सेंटर में रखूंगा और बाकी एकदम साइड साइड में होने वाले हैं। तो स्टोन ब्रिक्स मैं काफ़ी सारे इकट्ठे करके लाया हूँ, slabs, stairs and glass. Glass इसलिए ताकि मैं उसे देख पाऊँ जितने भी बंदे अंदर हैं। ओके, तो अभी मैं फटाफट यहाँ से सामान ले लेता हूँ जो जो मुझे चाहिए और बनाना स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग में वैसे अभी ग्लास का यूज़ नहीं है, ग्लास सिर्फ वो रूम बंद करने के लिए जब मैं उसके अंदर मोब ला के रख दूंगा। अभी फिलहाल नॉर्मल मैं कैबिन्स मीन्स उनके शेल बनाना स्टार्ट करता हूँ। तो मैंने वैसा सोचा हुआ है कि देखो हर एक मॉब को ना नॉर्मली ज़्यादा जगह नहीं चाहिए होता है। कुछ कुछ मॉब्स होते हैं जो थोड़े से बड़े होते हैं, जैसे हॉगलिन्स हो गया एंड घास तो जो कि है बहुत ज़्यादा जगह लेने वाली है, तो उन सब के लिए तो एक स्पेशल बड़ा रूम बनेगा। बट मैक्सिमम मॉब जो है वो आ, मतलब इतना ही स्पेस लेंगे। तो मैं पहले ना एक रूम बना के देख लेता हूँ, मुझे आइडिया लग जाएगा मुझे कितना बड़ा रूम बनाना चाहिए। और कोई स्पॉन हुआ क्या? नहीं, बाहर हुआ है शायद से, ठीक है। तो कुछ इतने ब्लॉक्स मैं इस साइड पे लगाने वाला हूँ एंड थोड़ा सा आगे बढ़ के इतने ब्लॉक्स अगर मैं लगा दूँ तो शायद से एक शेल इस साइज का परफेक्ट रहेगा। एक बार इसे पूरा कवर करके देखता हूँ, ये ज़्यादा बड़ा तो नहीं हो रहा ना। तो ये टोटल एट बाय सेवन का शेल मैंने यहाँ पर बना दिया है। इसके राइट साइड में बना के देखता हूँ ये किस साइज का बनने वाला है। मान लो यहाँ से बनाऊँ तो one two three four five six seven eight and आगे की तरफ में one two three four five six seven, तो सेवन का तो यहीं तक आने वाला है। हाँ तो गाइस मैंने जितना बनाया था सारा का सारा तोड़ दिया है, क्योंकि आइडियाज़ में कुछ चेंजेस है जो कि बहुत बढ़िया कर देंगे इस पूरे MUSEUM को। मुझे पता नहीं क्यों पहले ही आइडिया नहीं आया। देखो तो प्लान अपना कुछ ऐसा था कि हम लोग इस तरफ में आठ आठ ब्लॉक्स का आठ आठ एट बाई एट का एक शेल बना रहे थे हर एक मॉब के लिए, बट वो क्या था ना, बस सामने से विजिबल था। अभी मैं क्या करूँगा ना, पीछे भी एक गैलरी बनाऊंगा ताकि मैं मॉब्स को इधर से भी देख पाऊँ, फ्रंट से भी देख पाऊँ एंड बैक से भी देख पाऊँ, तो वो एक बहुत ही मस्त सीन हो जाएगा। तो यहाँ पर ना एक काम करते हैं, पहले मेरे को कॉर्नर से करना होगा, तो मैं इस वाले कॉर्नर से वन टू थ्री फोर का गैप इधर दूंगा and one two three फोर का गैप इधर आएगा। यानी अब जो ब्लॉक है वो एक सेकेंड, इधर भी वन टू थ्री है ना, तो एक ब्लॉक यहाँ लगेगा, ये वाला हट जाएगा। परफेक्ट। अब बस मुझे एट बाई एट का शेल बनाना है। पीछे चार ब्लॉक्स का रास्ता इसलिए छोड़ा है कि एक गैलरी बन जाए, हम लोग इधर से मॉब्स को ऐसे देखते हुए जाएंगे ना, मस्त लगेगा। अगर अभी भी नहीं समझ आया तो कंप्लीट होने के बाद मस्त समझ आएगा। ठीक है, तो अभी एट बाई एट का एक शेल बनाते हैं। तो one two three four five six seven eight, तो यहाँ पर एक ब्लॉक लग जाएगा एंड ये सारा का सारा इधर से कवर हो जाएगा। अब सेम आठ ब्लॉक इधर भी मेरे को छोड़ने हैं, one two three four five six seven eight, कुछ इस तरीके से। एंड एट ब्लॉक्स छोड़ने के बाद मुझे एक ब्लॉक यहाँ लगाना है, फिर पूरा इसे जोड़ देना है। अब इसके बाद मुझे बस इसे सामने से ले जाके कनेक्ट कर देना कुछ इस टाइप से। एक बार टॉर्च हटा दूं मैं यहाँ की, क्योंकि अब डे हो चुका है, थोड़ी बहुत रोशनी वैसे से आ रही है। और अब मैं जब यहाँ पर विंडोज बना दूंगा ना इस गैलरी में, तो, तो मॉब्स स्पॉन होने की टेंशन खत्म। तो ये देख लो कुछ इस टाइप का वैसे शेल बनने वाला है हर एक मॉब का। अब सेम टू सेम मैं यहाँ पर एक और बना देता हूँ एट बाई एट का। परफेक्ट गाइस, तो यहाँ पर दो शेल अपनी कंप्लीट हो चुके हैं, दोनों की दोनों सेम साइज के। अब कुछ इसी तरीके से पूरे के पूरे म्यूजियम में मेरे को शेल बनाते जानी है, तभी अपना काम कंप्लीट होगा। बस इतना याद रखना है कि ये वाली जो वॉल है ना, इससे चार ब्लॉक का गैप होना चाहिए। तो वन टू थ्री फोर, जैसे यहाँ पर चार ब्लॉक है। अब मैं इसे जोड़ सकता हूँ कुछ इस टाइप से, और अब इसको भी एट बाई एट का बनाना है। ऑल राइट गाइस, तो अभी मैंने अपने म्यूजियम में सभी बेस की शेल को कंप्लीट कर दिया। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होगे ये टोटल ट्वेंटी रूम्स का आप लोग कह सकते हो सेट बन गया है। मतलब यहाँ पर मैं टोटल ट्वेंटी अलग अलग हॉस्टाइल मॉब्स स्टोर कर सकता हूँ। बट जब मैंने सोचा कि ट्वेंटी तो नहीं होते, उससे ज़्यादा ही होते हैं, तो अभी मेरा प्लान है कि मैं इसके ऊपर ना एक और फ्लोर और बनाने वाला हूँ, ठीक है। और उस फ्लोर पे ज्यादा इतने रूम्स नहीं बनाएंगे, सिर्फ तीन चार रूम्स और बनाएंगे। और जो बाकी रेयर आइटम्स है उसको मैं ऐसे बीच में स्टोर करने वाला हूँ, ऐसे सेंटर में सजा के लगाएंगे। अगर आप लोग म्यूजियम गए होंगे तो आपने देखा होगा कुछ आर्ट गैलरी टाइप। खैर ठीक है, अभी मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ कि जो कॉर्नर्स है ना, ये जितने भी रूम्स है, जितने भी शेल है, छः बाय छः का स्पेस होगा इसमें। तो one two three four five six कुछ इस टाइप से। और सेम इसको मैं आगे से ले जाके ऐसे कनेक्ट कर दूंगा यहाँ से। Let's go, इसको यहाँ करा वन टू थ्री फोर फाइव और ये हो गया सिक्स, इसको कर दिया इससे अटैच। तो इन सभी को मैं ऐसे कंप्लीट करने वाला हूँ, तो ज़्यादा देर नहीं करता, शायद से मैं नीचे उतर के भी यहाँ ब्लॉक लगा सकता हूँ। Let's go, अभी ज़्यादा तेज स्पीड में काम होगा। और बाकी मैं अपने इस शलकर में थोड़ा बहुत और सामान लेकर आ गया था, जैसे कि सैंड हो गया एंड ग्लास वगैरह। और ये जितने भी ग्लास है ना, ये मैं तीनों साइड लगाने वाला हूँ। मतलब बस ये जो मिड वाली साइड है ना, जहाँ पर एक दूसरा मूव होने वाला है, वहाँ नहीं लगेंगे। बाकी इधर ग्लास लगने वाला है ताकि हमें एक अच्छा सा व्यू मिले सामने से, अगर हमें किसी भी अंदर मॉब को देखना हो तो कुछ इस टाइप से। और बीच में जैसा कि मैंने बताया था, मैं स्टोन ब्रिक्स लगाने वाला हूँ कुछ इस टाइप से। तो फटाफट से इसको पहले पूरा कंप्लीट करते हैं। और जिस एरिया में मॉब होगा वहां पे मैं लगाने वाला हूँ सैंड। Let's go, तो सैंड निकालते हैं। और ये पता है बेस पे बहुत ज्यादा अच्छी लगेगी, और मैंने हर जगह ग्लास लगा दिया। मेरे को ना दो ब्लॉक छोड़ने होंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ रेल, ताकि जिस भी ज़ॉम्बी या फिर मतलब जिस भी मॉब को मैं अंदर लाना चाहता हूँ इस शेल के इजीली ला पाऊँ। तो कुछ इस टाइप का दिखने वाला है अपने इस म्यूजियम का एक रूम। वैसे ठीक लग रहा है, एक बारी मैं बाहर चल के देखता हूँ, मान लो बाय चांस अंदर कोई भी मॉब होगा ठीक है यार, हम लोग चारों साइड से व्यू ले सकते हैं। बट हाँ एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, लाइटनिंग थोड़ी कम है, बट अभी इंटीरियर डिजाइन हो रहा है, काम कंप्लीट नहीं हुआ, उसके बाद देखेंगे कैसा आउटपुट आया। और एक चीज़ मैंने और मिस कर दी, मुझे उसकी ना रूफ भी कवर करनी होगी, कॉज जैसे ब्लेज हो गया, फैंटम्स एंड घास्ट वगैरह, वो इसमें से बाहर निकल सकते हैं। ऑल राइट, तो फाइनली मैंने सारी की सारी शेल्स एकदम प्रॉपरली कंप्लीट कर दिया है और अभी आप लोग देख सकते हो कि अपना जो MUSEUM है वो काफ़ी ठीक ठाक दिखने लग गया है। बट हाँ अभी भी इनकम्प्लीट लग रहा है, कॉज ये है इनकम्प्लीट, ऊपर काफ़ी डार्कनेस है। बट हाँ जब इसके अंदर ऐसे ज़ॉम्बीज़ वगैरह आ जाएंगे तो काफ़ी ज़ॉम्बीज़ नहीं मतलब सभी हॉस्टाइल मॉब्स आ जाएंगे, तब असली एक फील आने वाली है। और ये जो गैलरी है मैं इसकी बात कर रहा था, हम लोग बैक साइड से भी सभी मॉब्स को देख सकते हैं एंड फ्रंट से भी, हर एक एंगल हर एक साइड से मैं उन्हें देख सकता हूँ। और वेट एक सेकेंड, मैंने ये थोड़ा सा गलत बना दिया, ये एक्स्ट्रा लगा दिए। तो अभी मेरा प्लान कुछ ऐसा है कि मैं इस गेट के एकदम सामने बनाने वाला हूँ एक बहुत बड़ा स्टेयर, जैसा कि लग्जरी मैंशंस में होता है, और वो स्टेयर जाएगा लेफ्ट एंड राइट साइड को, और ऊपर भी दो बहुत बड़े बड़े एरिया बनने वाले हैं, जहाँ पर मेरा प्लान ये है कि मैं कोई बड़ा मॉब या फिर घास वगैरह को ला के रखूँगा। मेरा बहुत मन है कि मैं यहाँ पर वेदर को ला के रखूँ, बट मुझे कोई आइडिया नहीं मैं उसे यहाँ पर कैसे ला सकता हूँ, कॉज अगर वो यहाँ पर आया तो वो सभी मॉब्स को मारेगा ही मारेगा और उस पूरे के पूरे MUSEUM को तोड़ के भी जाएगा। इतना पता है कि उसको बेडरॉक के नीचे फंसाया जा सकता है, फिर वो कुछ नहीं करेगा, बट यहाँ पे बेडरॉक लाना इम्पॉसिबल है। तो अभी जो मेरा नेक्स्ट प्लान है वो यही है कि मैं इस पूरे के पूरे MUSEUM का इंटीरियर एंड एक्सटीरियर डिजाइन करके एटलीस्ट इसको पूरा कंप्लीट करूं जल्दी से जल्दी, उसके बाद अपना ये काम बचेगा यहाँ पर मॉब्स लाने का। तो इसे थोड़ा बहुत और अच्छे से डिजाइन करने के लिए मैंने कुछ स्मूथ स्टोन स्लैब्स लिए हैं और उनको मैं लगाने वाला हूँ कुछ इस तरीके से। यहाँ पर मेरे को बस एक बार टेस्ट करना है आखिर लग कैसे रहे, मैंने अभी तक लगा के नहीं देखे थे। एंड नॉर्मल से तो देखो अभी ये डायरेक्ट है और ये लगा के थोड़ी सी एक कंप्लीट फिनिशिंग वाली फील आ रही है, और जब ये चारों तरफ लग जाएगा तो ये बहुत बेस्ट लगने वाला है। तो फटाफट से इसको कंप्लीट करते हैं प्रॉपर। तो चलो अभी ये जो बेस है वो कंप्लीट हो चुका है, और जैसा कि मैंने कहा था एक नेक्स्ट लेवल लुक आने वाली है, तो देख लो क्या ही मस्त लग रहा है अभी। बट प्रॉब्लम ये है कि मेरे को ना अभी हर तरफ यहाँ पर रेल लगानी है, क्योंकि मैं हर एक मॉन्स्टर को माइन कार्ट के थ्रू ही लाने वाला हूँ यहाँ पर। मैं नहीं चाहता हूँ मेरे पीछे पीछे भागते आए, क्योंकि बहुत से मॉन्स्टर्स ऐसे हैं जो आने के बजाय मेरे को पकड़ के कूट डालेंगे, जो कि मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं एक जगह पर बस उन्हें माइन कार्ट में बैठाऊंगा एंड रेल के थ्रू सीधा उनके शेल में उन्हें डाल दूंगा, ठीक है। फिलहाल अभी एक मेरे दिमाग में एक और मस्त आइडिया आया है इसको डिज़ाइन करने से लेकर ही, कि जो ऊपर वाला पार्ट है ना, मैं इस स्लैब को अगर यहाँ पर ऐसे करके लगा दूंगा ना तो ये भी काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगेगा नीचे से, मतलब एक सिमिलैरिटी आएगी, जैसा नीचे है सेम वैसे ऊपर। तो इसे भी फटाफट से कंप्लीट करते हैं, वो भी फुल स्पीड में। बस एक बार पीछे का रास्ता देख लो, लेट्स गो, ऑल डन। तो अभी मैंने सभी शेल्स के टॉप पे भी ये स्मूथ स्टोन स्लैब लगा दिए हैं और काफ़ी सही एक सिमेट्रिक लुक यहाँ पर आ रही है। अब जो मेरा नेक्स्ट टास्क है डेकोरेशन कंप्लीट करने का, वो ये है कि जितने भी यहाँ पर बाउंड्रीज है ना, उधर मैं कुछ इस टाइप से ट्रैप डोर लगा के इसे ओपन करने वाला हूँ, ठीक है। तो फटाफट से पहले लगाते हुए चलते हैं, देन उसके बाद मैं कुछ इसे इस तरीके से ओपन कर दूंगा। और अभी ये थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा, बट या ये एक थोड़ी सी ना वॉल को अच्छी फील देने वाला है, तो प्रॉपर से कंप्लीट करते हैं। मेरे पास बहुत सारे ट्रैप डोर है। हम्म, तो अभी फटाफट से ऊपर चढ़ने का यहाँ पर स्टेयर्स बना देते हैं, एक लेफ्ट को एक राइट को। लेट्स गो। तो थ्री टू वन इस तरीके से कुछ बीच में रहने वाला है एंड इस तरफ शायद से ज़्यादा हो रहा था बट अभी बराबर है। तो नीचे मैं कुछ यहाँ पर ऐसे ब्लॉक्स लगाने वाला हूँ जिसके थ्रू मैं ऊपर कुछ इस तरीके से स्टेयर्स के लगाऊंगा जो राइट एंड लेफ्ट साइड में जाएंगे और फिर उसको मेरे को ऊपर ले जाके जोड़ना है। बाकी इंटीरियर अपना काफ़ी सही हो चुका है, बस मुझे ना यहाँ पर लाइटनिंग करनी है। और अभी अगर आपको थोड़ा बहुत इनकम्प्लीट लग रहा है तो भाई देखो जब तक यहाँ पर हॉस्टाइल मॉब्स नहीं आएंगे इनकम्प्लीट ही लगने वाला है यार। गाइस तो अभी मैंने काफ़ी ब्यूटीफुल से एक सीढ़ी यहाँ पर बना दी है, बट उसको कंप्लीट करने के लिए ना मुझे कुछ ब्लॉक्स इस तरीके से लगाने होंगे एंड उसके ऊपर ये जो स्टेयर्स है वो ऐसे पेस्ट करनी है। और ये देखो ये सामने से कुछ ऐसी लुक देने वाली है। तो सेम टू सेम जैसे मैंने राइट साइड में करा है वैसे मैं लेफ्ट साइड में करता हूँ। ये एक ब्लॉक लगाया, ये दो ब्लॉक लगाया एंड यहाँ पर स्टेयर, यहाँ पर stair and finally stairs complete हो चुकी है। और ऊपर का जो आ, मतलब प्रॉपर एरिया है वो हम लोग बनाएंगे, बट उससे पहले मैं चाह रहा हूँ कि इंटीरियर काफ़ी सही हो चुका है अभी, बस ये टॉर्च वगैरह लगी हुई है और यहाँ पर अभी कुछ ऐसा डेकोरेशन वाला आइटम मैंने नहीं लगाया, बट मैं चाह रहा हूँ सबसे पहले ना हम लोग यहाँ पर थोड़ी सी लाइटनिंग कर दें, ऊपर की सजावट करनी है, लैंटर्न वगैरह लगाना है और इसका जो एक्सटीरियर है यहाँ पर विंडो बनानी है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी बन जाएगी जिसके बाद ये पूरा का पूरा ग्लो हो जाएगा। तो जल्दी से ऊपर का काम भी स्टार्ट करते हैं। वैसे मैं तो ये प्लान कर रहा हूँ कि क्यों ना एकदम टॉप पे ग्लास ही लगा दिया जाए, मतलब अगर रात होगी तो एकदम मस्त स्काई दिखेगा, तारे वारे दिखेंगे और दिन में अच्छी खासी लाइट आएगी और बारिश के टाइम पे रेन होती हुई भी दिखेगी, पानी भी अंदर नहीं आना। तो ग्लास वाला जो आइडिया मेरे हिसाब से वो ज़्यादा बेटर है और जल्दी भी हो जाएगा। तो मैं ऊपर जाके अभी ग्लास ही लगाने वाला हूँ। ऑल राइट, तो अभी मैं ऊपर आ चुका हूँ छत पे। फटाफट कुछ ही ब्लॉक्स मैं तोड़ने वाला हूँ, ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी रूफ चेंज कर दूंगा। मेरा प्लान ये है कि यहाँ से एक कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं, एक दो ब्लॉक्स तोड़ देता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से फटाफट तोड़ना स्टार्ट करते हैं, एक बार देख लेता हूँ। हाँ, इतना एरिया से एक ग्लो आएगा ना तो मस्त लगने वाला है। तो इसको स्लैब वगैरह को तोड़ के मैं यहाँ पर प्रॉपर कुछ इस टाइप से ऐसे ग्लास लगाने वाला हूँ और नीचे से भाई फुल इंटरस्टेलर वाली लुक आने वाली है, तगड़ी सी, जैसे रोल्स रॉयस में होता है। ऑल राइट, तो फाइनली गाइस अपनी MUSEUM के रूफ के सभी स्टोन ब्रिक्स स्लैब को मैंने ग्लास से रिप्लेस कर दिया है और अभी अपने MUSEUM का इंटीरियर काफी ज्यादा ब्राइट एंड ब्यूटीफुल हो गया है। अब बस अपना नेक्स्ट टास्क है वो ये है कि मुझे इस MUSEUM को थोड़ा बहुत बाहर से, मीन्स इसका एक्सटीरियर काफ़ी प्लेन सिंपल सा है, ठीक लग रहा है, बट हाँ अगर इसमें थोड़ी बहुत डिज़ाइन डेकोरेशन होगी तो ये थोड़ा सा और बढ़िया लगेगा। तो मेरे कुछ प्लान्स ऐसे हैं कि सबसे पहले तो ना यहाँ पर एक मैं थोड़ी सी बाउंड्री बनाने वाला हूँ, मीन्स जितने भी स्ट्रिप्ड लॉक्स है ना, सिर्फ कॉर्नर वाले जो इससे कनेक्ट हैं, मैं उसको तोड़ के यहाँ पर कुछ इस टाइप से स्टोन ब्रिक्स लगाऊंगा एंड बीच बीच में मैं बस विंडो बनाने वाला हूँ। फिर इसकी जो लुक है वो बहुत ज़्यादा बेस्ट होने वाली है। मैं एक विंडो बनाकर दिखाता हूँ कैसी मैंने सोची हुई है। बस उसके लिए मेरे को थोड़ा सा ऊपर चढ़ना पड़ेगा कुछ इस टाइप से एंड इतने ब्लॉक्स मैं तोड़ के दिखाता हूँ कि वो विंडो कैसा दिखने वाला है। आ, तो मैंने शायद से ना एक ब्लॉक ज़्यादा तोड़ दिया। पहले तो मैं थोड़ा सा और ऊपर चलता हूँ एंड यहाँ पे लगाता हूँ मैं दो ब्लॉक्स। अब इसको थोड़ा सा और ऊपर तोड़ते हैं। ये total one two three, three blocks कहने से फोर कर देते हैं। और बॉटम में मैं लगाने वाला हूँ स्प्रूस कुछ इस टाइप से, one two three and top पे भी मुझे स्प्रूस लगाने हैं, बट उसका फेस डाउन होना चाहिए कुछ वाओ। और यहाँ पे लगाने वाला हूँ मैं प्रॉपर ट्रैप डोर जो कि इस तरफ में ओपन होंगे कुछ इस टाइप से। रुक जाओ मैं ऊपर ऊपर लगा देता हूँ, एक इसके ऊपर भी मेरे को लगाना है, डन। अब ये सारे के सारे बंद कर देता हूँ। तो कुछ इस टाइप का विंडो होने वाला है। अब ये पूरा कंप्लीट नहीं है, यहाँ पर मेरे को फेंस बनाने होंगे। क्राफ्टिंग टेबल मेरा वो पड़ा तो अभी बनाता हूँ मैं। और अगर अब बात करें गेट की तो गेट में भी मेरा सेम टू सेम यही प्लान है कि जो स्टोन ब्रिक्स मैं नीचे लगाने वाला हूँ ना, मतलब जो इसकी प्रॉपर ये बाउंड्री पे लगने वाले हैं, वही चीज़ अपना जो मेन गेट बनने वाला है उसमें भी जाएंगे कुछ इस टाइप से। आ, ऐसे मैं ऊपर लेकर जाऊंगा सभी स्टोन ब्रिक्स को और ये पूरे रोटेट होकर लगने वाले हैं। बट वेट, ये तोड़ना होगा। तो फाइनली गाइस पूरे के पूरे साढ़े छह घंटे के बाद अपना जो MUSEUM है वो पूरा का पूरा बन के रेडी हो गया है। एंड I know interior में थोड़ी बहुत डेकोरेशन करनी है, बट वो डेकोरेशन मैं तब करने वाला हूँ जब मैं यहाँ पर मॉब्स ले आऊँगा, क्योंकि हर एक शेल हर एक रूम का डेकोरेशन उस मॉब्स के हिसाब से होगा। मान लो नेदर का मॉब है एंड फोर्ट्रेस का मॉब है, तो उसका जो रूम है उसका शेल हम लोग फोर्ट्रेस के हिसाब से बनाएंगे। तो नेक्स्ट वाली जो वीडियो है उसके अंदर मैं हर एक मॉब ला के कलेक्ट करने वाला हूँ। और मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है कि मैंने इस प्रोजेक्ट का मीन्स MUSEUM बनाने का आधा काम कंप्लीट कर दिया, बट जो नेक्स्ट आधा पार्ट है मुझे कोई आइडिया नहीं उसमें कितना टाइम लगने वाला है, क्योंकि हर एक रेयर चीज ढूंढना बहुत डिफिकल्ट है। मुझे कोई आइडिया नहीं कब मुझे डिस्क मिलेगी वो पिग वाली, मुझे कोई आइडिया नहीं कब मुझे मशरूम बायोम मिलेगी जहां से मैं रेड वाली काउ लेकर आ पाऊंगा। बाकी मैं इसमें एक चीज चाहता हूं आप लोग मुझे कमेंट्स में बताओ कि मैं कैसे अपने इस MUSEUM में विदर को रख सकता हूं। एंड सेकंड चीज जो मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में जाके बताओ वो ये है कि मुझे इस MUSEUM में कौन कौन से आइटम्स रखने चाहिए। मीन्स मैं सभी मॉब तो लेकर आने वाला हूं, वो मुझे पता है कौन कौन से मॉब्स को लाना है, बट आइटम मुझे ज्यादा समझ नहीं आ रहे। जैसे ड्रैगन एग हो गया, ड्रैगन हेड हो गया, और भी जैसे जो जो मैंने पहले बताए थे, बट एक लिस्ट मिल जाएगी तो काफी सही रहेगा। तो कमेंट्स कर देना। एंड चैनल पे अगर आप लोग नहीं हो तो नीचे जो रेड कलर का Subscribe का बटन आ रहा है उसे जल्दी से दबा दो। एंड आई होप आप में से बहुत से लोगों ने Subscribe कर भी दिया होगा, बाकी जिन्होंने नहीं करा कर दो। तो फिर मिलता है इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय।